अखंड भारत, उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रस्य दक्षिणम वर्ष तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में जो देश है उसे भारत कहते हैं तथा उसकी संतानों यानी नागरिकों को भारतीय कहते हैं। अखंड भारत ये कॉन्सेप्ट है उस भारत का जो इस तरह का, फिर इसके बाद इस तरह का और इस तरह का मैप वाला India है। अखंड भारत क्या है और इसका फ्यूचर विजन क्या है, कैसे ये एस्टेब्लिश होगा, होगा या फिर नहीं होगा। ये मामला rss, bjp, sanatani, हिंदूवादी सोच वाले लोगों के लिए हमेशा एक एजेंडा रहा है। भारत की न्यूली बिल्ट पार्लियामेंट में union minister of India parliamentary affairs Pralhad Joshi ने 28 मई 2023 को सुबह दस बजकर बत्तीस मिनट पर अखंड भारत का कल्चरल मैप शो किया था। उसके बाद से ये इंटरनेशनली और अटेंशन गेन करने लग गया। इतना इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, क्यों है, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको दूं उससे पहले हमें इसकी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। रामायण सीरियल में लव कुश श्री राम से रामायण की कथा सुनाने से पहले कहते हैं कि उनके गुरु महर्षि वाल्मीकि ने रामायण कथा उनको सुनाई है, वो भगवान राम को ये वापस सुना रहे हैं और जहां तक उनको ये कहानी वाल्मीकि जी ने सुनाई है वहीं तक वो उनको ये कहानी सुनाएंगे। फ्यूचर के बारे में उन्हें कुछ भी पता नहीं है। और वो इस कथा को सुनाते हुए अखंड भारत के पहले कॉन्सेप्ट मंत्र से इसकी शुरुआत करते हैं। तो मंत्र है जम्बूदीपे भरतखंडे आर्याव्रते भारतवर्षे एक नगरी है विख्यात अयोध्या नाम से, यही जन्मभूमि है परम पूज्य श्री राम की। हम कथा सुनाते राम सकल गुणधाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की। ये संकल्प मंत्र अब भी हिंदू पूजा में बोला जाता है। इस मंत्र में सबसे पहले जम्बूद्वीप नाम आता है। हिंदू पुराणों में सेवन कॉन्टिनेंट्स देखे जा सकते हैं जिनमें जम्बूद्वीप ही सबसे बड़ा था और ये आज हम देखें अकॉर्डिंग टू मैप तो पूरे एशिया को ही जम्बूद्वीप कहा गया है। इसी जम्बूद्वीप में भरत खंडे मतलब एक सेगमेंट में आर्यावर्त है जो काबुल की कुंभा रिवर से गंगा नदी तक फैला हुआ है, यानी आर्य लोग यहाँ के ही रहने वाले हैं और वो कहीं और से बाहर से नहीं आए और इसी जगह के नेटिव हैं। भारतवर्ष के इस सेंटर पार्ट को ही हिंदुस्तान भी कहा गया है। ये एरिया हिमालय से दक्षिण सागर तक है। इसके बाद वर्ड आता है भारतवर्ष। इस एरिया में सबसे पहले फारस यानी आज का ईरान, इसके बाद Afghanistan, Pakistan, Hindustan, Bhutan, Tibet, Nepal, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Malaysia, Indonesia, Cambodia, Vietnam और लाओस, ये सभी देश मिलकर उस वक्त मंत्र के हिसाब से एंशिएंट मैप बनाते हैं। उसी को कहा गया है अखंड भारत। वायु पुराण में भी इसके एंशिएंट ट्रेसेस वाले क्लियर एविडेंस हैं। स्क्रीन पर आपको ये श्लोक दिख रहा है वो वायु पुराण से लिया गया है और अखंड भारत के एग्जिस्टेंस के बारे में बताता है। ये सेवन कॉन्टिनेंट्स जम्बू, प्लक्ष, शालमल, कुश, क्रौंच, शाक और पुष्कर नाम से जाने जाते थे और इन सभी के बीच में जम्बूद्वीप ही अखंड भारत। अखंड भारत की बात करें तो इसके एविडेंस 8000 ईयर पहले भी मिले हैं। फेमस हिस्टोरियन दिनेश चंद्र सरकार की book study in the geography of ancient and medieval history में इस बात के एविडेंस बताए गए हैं, जबकि इंडियन वैदिक काल 2500 साल पुराना है। शुरू में जो चार अलग अलग अखंड भारत के मैप आपने देखे वो अलग अलग तरीके से अखंड भारत की एग्जिस्टेंस को दिखाते हैं। सबसे पहले मैप में जो अखंड भारत है सबसे पहले का था और सबसे एंशिएंट था, और माना जाता है कि इस अखंड भारत के टूटने से पहले ये ऐसा नजर आता था। इसमें आज Bharatvarsh, Iran, Afghanistan, Pakistan, Hindustan, Nepal, Tibet, Bhutan, Myanmar, Sri Lanka, Maldives, Thailand, Malaysia, Indonesia, Cambodia, Vietnam, Laos countries शामिल थी और यही सबसे कॉम्प्लेक्स फॉर्मेट है अखंड भारत का। इसकी हिस्ट्री भी बहुत इंटरेस्टिंग है। फिफ्थ दिसंबर 1982 के दिन से पहले ये माना जाता था कि रियल ह्यूमन ओरिजिन जो है वो ईस्टर्न अफ्रीका के तंजानिया के ओल्ड वेगास में हुआ था, लेकिन 5 दिसंबर 1982 को Indian geological survey of India के जियोलॉजिस्ट डॉक्टर अरुण सोनकिया ने रिवील किया कि उन्हें मध्य प्रदेश के सीहोर डिस्ट्रिक्ट के हथनोरा विलेज में 70,000 ईयर पुराने ह्यूमन फॉसिल मिले हैं और ये मिथ टूट गया कि इंसान सबसे पहले ईस्टर्न अफ्रीका में आए थे। हथनोरा विलेज के इन फॉसिल्स पर बाद में डीएनए पर electron spin resonance dating technique से रिसर्च में यह पता चला कि डॉक्टर अरुण सोनकिया इस फॉसिल की एज 70,000 ईयर साल पहले की बता रहे थे, वो 3 टू 9 लाख साल पुराना है। इस फॉसिल की कार्बन डेटिंग इस वजह से नहीं हो सकती है क्योंकि कार्बन डेटिंग 40,000 साल पुराने फॉसिल तक की ही होती है। अब 10 लाख साल पहले जो ह्यूमन धरती पर रहता था वो था रामापिथेकस और उसके प्रिमिटिव थे शिवपैथिकस। साइंटिस्ट एडवर्ड लेविस ने साल 1932 में रामापिथेकस ह्यूमन के फॉसिल को प्लियोसीन रॉक्स में शिवालिक हिल्स में खोजा था। रामापिथेकस जो ह्यूमन था वो अपने पैरों पर चलता था, आज के ही ह्यूमन की तरह। इससे पहले निएंडरथल गायब हो चुके थे और ये नर्मदा ह्यूमन सबसे पहला होमो इरेक्टस था। मतलब कि इससे पहले इंसान अपने इवोल्यूशन में मंकी की तरह ही चलता था, हाथ और पीठ आगे की तरफ झुकाकर। ये तो हुई कुछ बोरिंग सी लगने वाली ह्यूमन एवोल्यूशन हिस्ट्री की, पर इंटरेस्टिंग अब ये है कि मध्य प्रदेश के इसी हथनोरा में रह रहे होमो इरेक्टस मानव ने अखंड भारत की शुरुआत की। लेकिन कैसे? हथनोरा से अपनी आबादी बढ़ाते हुए प्रेजेंट इंडिया के अलग अलग हिस्सों में फैलने लगा। अब जाहिर है जिस जगह कोई रहेगा उसका कोई नाम भी रखा जाएगा। जैसे जैसे इंसान अपना डेवलपमेंट कर रहा था, अपनी टेरिटरीज को बढ़ा रहा था, ये डेवलपमेंट कुछ इस तरह से हुआ कि आज के भारत में यही लोग कई जगह पर फैले और अपनी कॉलोनीज को बढ़ाने लगे। रेडियो कार्बन सी फोर्टीन के लेटेस्ट डेटा बताते हैं और यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस भी यही है कि 2350 से 1750 बिफोर क्राइस्ट इन्हीं लोगों ने अपने आप को रीसेंट India में अलग अलग प्लेसेस पर कॉलोनाइज करना शुरू कर दिया। बाद में राय बहादुर दयाराम साहनी ने इसे खोज निकाला। मतलब साफ है कि होमो इरेक्टस, शिवा और रामापिथेकस अब वेल कॉलोनाइज्ड हो गए और इसमें रहने वाले ह्यूमन द्रविड़ और मेडिटेरियन कहे जाने लगे। कहाँ तक ये India में फैले तो देखिए, इसका डेवलपमेंट सिंधु, घग्गर, हाकड़ा वाली एंसेस्ट्रल सरस्वती रिवर के किनारे हुआ। मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, लोथल, धोलावीरा, राखीगढ़ी और हड़प्पा तक ये लोग फैल गए। ये लोग पंजाब, सिंध, Pakistan के बलूचिस्तान के मकरान और आज के नॉर्थ ईस्ट मेरठ तक गए। अब तक होमो इरेक्टस सिंधु वैली सिविलाइजेशन के साथ तेजी से बदला और शिवा और रामापिथेकस पत्थर के औजार जो काम में ले रहे थे उन्होंने एवोल्यूशन के साथ बहुत कुछ सीख लिया था। इंडस वैली सिविलाइजेशन के एग्जिस्टेंस में बहुत कुछ सीखने के बाद India में इंसान ने सिक्स सेंचुरी के बाद ईस्टर्न उत्तर प्रदेश और बिहार में लोहे के जोरदार यूज की वजह से नए नए बड़े इंडिपेंडेंट रीजन्स की कंडीशंस को तैयार किया। लोग एग्रीकल्चर में नए नए लोहे के इंस्ट्रूमेंट बना रहे थे और एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट तेजी से बढ़ रहा था। साथ ही इन किसान कम्युनिटीज को लीड करने वाले परिवार के लोग जो उस वक्त के हिसाब से राजा या प्रिंस थे, वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इन्हीं लोगों से टैक्स ले रहे थे और उससे पूरे रीजन का एडमिनिस्ट्रेशन और लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर रहे थे। इन इंडिपेंडेंट रीजन को जनपद कहा जाने लगा और यहीं से महाजनपद का रास्ता भी तैयार होने लगा। होमो इरेक्टस के नर्मदा ह्यूमन रीजन से या और सरल भाषा में कहें तो नर्मदा रिवर से हिमालय रीजन के बीच के लैंड को 16 डिवाइडेशन झेलने पड़े। बौद्ध लिटरेचर में अंगुत्तर निकाय में इसका जिक्र है। ये 16 महाजनपद थे: गांधार, कंबोज, पांचाल, कुरु, अवंती, चेदी, सुरसेन, मत्स्य, वत्स, मल्ल, कौशल, अंग, वज्जिष, काशी, मगध और अश्मक। AKHAND BHARAT की नज़र से देखें तो इनमें मगध एम्पायर स्पेशली पावरफुल था कंपैरेटिवली। अवंती, वत्स, कौशल ये सभी एकजुट थे और आपस में यहाँ लोग शादियां किया करते थे, लेकिन आपस में लड़ते भी थे। कुल मिलाकर सब में वर्चस्व की लड़ाई थी। मगध एम्पायर इसलिए कहलाया कि इसका डोमिनेंस और पावर और एक्सटेंशन सबसे ज्यादा था और ये रूल भी कर रहा था। मगध की ताकत की वजह ये भी थी कि उसके फाउंडर हर्यक वंश के राजा बिंबिसार थे और उसका बेटा अजात शत्रु भी उस वक्त पावरफुल था। हर्यक राजवंश उज्जैन, विदिशा, पाटलिपुत्र, कौशाम्बी, वाराणसी, श्रावस्ती, चंपा और राजगृह तक फैला हुआ था। हर्यक वंश के बाद में शिशुनाग वंश के शिशुनाग ने इसको उखाड़ फेंका और शिशुनाग वंश मगध में आया। इसके बाद महाजनपद ने नंद वंश, शिशुनाग वंश को डिफीट किया और नंद वंश की AKHAND BHARAT में एंट्री हुई। धनानंद के वक्त अलेक्जेंडर ने 326 बीसी में हिंदू कुश होते हुए भारत पर हमला किया। उसके बाद उसने पंजाब तक के एरिया को और India के वेस्टर्न एरिया को अपने कब्जे में ले लिया। उस वक्त तक 16 महाजनपद और हिरण्यक डायनेस्टी भारत में अखंड भारत के लिए एरिया एक्सटेंड कर रहे थे। अलेक्जेंडर की पोरस से लड़ाई हुई और Pakistan और Afghanistan पर अलेक्जेंडर का कब्जा हो गया। अलेक्जेंडर ने पोरस को वापस राजा बनाया, लेकिन Afghanistan और Pakistan को अपने कब्जे में ही रखा। चाणक्य के सहयोग से इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने नंदवंश को हराया और Pakistan और Afghanistan के बड़े हिस्से पर उसने कब्जा कर लिया और अखंड भारत का विस्तार हुआ। असली विस्तार जिसका मैप हम पूर्ण अखंड भारत के रूप में देखते हैं, वो असल में सम्राट अशोक ने किया। चंद्रगुप्त, उसके बाद बिंदुसार और उसके बाद उसके बेटे सम्राट अशोक ने ही असल में एक ऐसा बॉर्डर वाला देश बनाया जो अखंड भारत कहलाया। अशोक के डिक्लाइन के बाद कुषाण डायनेस्टी की एंट्री होती है और अखंड भारत का मैप और ज़्यादा बड़ा हो जाता है। इसमें एंट्री हुई अब सेकंड अशोक कहे जाने वाले कनिष्क की, जो कुषाण राजा थे। कनिष्क के वक्त Afghanistan, बैक्ट्रिया, पार्थिया और सिंध पर कुषाण डायनेस्टी का रूल था। कनिष्क के समय कुषाण सबसे पावरफुल थे और कनिष्क के बाद सबसे पावरफुल किंग इसी डायनेस्टी के बने वासुदेव प्रथम। वासुदेव के समय अखंड भारत की line of control Iran, Arachosia, Bactria, Pamir, Fergana, China के कुशगार, तुरफान तक फैली हुई थी। भारत के अंदर ये मथुरा तक थी। इसी वक्त भारत के निचले हिस्से में पांड्या, चोल्स और सातवाहन एम्पायर्स मिलकर अखंड भारत का निर्माण कर रहे थे, लेकिन वासुदेव की मौत के बाद पूरा कुषाण एम्पायर श्रिंक हो गया और दो टुकड़ों में टूट गया। ईस्टर्न साइड को हंस और वेस्टर्न पार्ट को पर्शियन एम्पायर ने इन्वेड करके अपना बना लिया और वर्तमान में भारत में जहां कुषाण थे वहां गुप्त डायनेस्टी का रूल आ गया। ये गोल्डन एरा था भारत का। चोल डायनेस्टी ने वासुदेव की मौत के बाद Java, Sumatra, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka को भी अपने कब्जे में कर लिया और बना आखिरी मैप, जिसे पूरी तरह अखंड भारत कहा जाता है। हूण, कुषाण, मंगोल, मुगल, डच, फ्रांसीसी और अंग्रेज। अंग्रेज पर रुकते हैं क्योंकि चोलास के जाने के बाद Indonesia, Java, Sumatra, Malaysia, Sri Lanka सब भारत से अलग होकर इंडिपेंडेंट हो गए। मुगलों के वक्त जितना भारत बचा हुआ था उसमें काबुल, कंधार, गजनी, बहावलपुर सब ये टूटकर नया अखंड भारत बना था। फ्रांसीसी और डच कुछ ज्यादा नहीं कर पाए और फिर आए अंग्रेज, और मुगल एम्पायर में जितना बचा हुआ भारत था उसको India कह दिया गया। और जो इस वक्त अखंड भारत एज्यूम किया जाता है वो यही है। पर 1909 में एडिनबर्ग जियोग्राफिकल मैप को जेजी बार्थोलोम्यू एंड सन्स ने एक नक्शे के रूप में प्रिंट किया, जो शुरू में हमने अखंड भारत का नक्शा आपको दिखाया उसी से मैच करता है। 1947 के पार्टीशन में कांग्रेस कार्य समिति फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त 1947 को पार्टीशन की इजाज़त देती है। इस पार्टीशन के परिणाम सबको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। अखंड भारत के सबसे पुराने स्वरूप को लॉजिकली ना ही एक्सेप्टेंस मिलेगी, ना ही कोई देश अब साथ आना चाहेगा। लेकिन भारत के लोग चाहते हैं कि पार्टीशन तक जो भारत एक साथ था उसे बहाल किया जाए या फिर कंटिन्यू किया जाए। वास्तव में ये चाहता कौन है, ये भी एक सवाल है। ऐसा चाहते हैं हिंदू राष्ट्रवादी बंटवारे से पहले का भारत। माउंटबेटन को क्या करना चाहिए था? लकीर खींचनी थी, हत्याएं और दर्द जो है वो भारत को झेलना पड़ा। आसान नहीं था जिस मैप को देखकर लोग बड़े हुए, एक ही दिन में उसके दो देश बना दिए गए। पंडित नेहरू सोचते थे कि भारत का विभाजन टेम्परेरी है, लेकिन अगर वो ये सोचते थे कि टेम्परेरी है तो भी इसके रिजल्ट्स में हत्याएं हुई, लोग एक झटके में विदेशी बन गए। अखंड भारत आज़ादी तक जो लड़ाई लड़ रहा था वो तो Pakistan के लिए hindustan का आदमी था और Pakistan का इंसान hindustan का अपना और एक देश मानकर ही इस लड़ाई को लड़ रहा था। लेकिन आज़ादी के वक्त जो इस लड़ाई में एक देश की तरह लड़े, उन्हें लगा होगा बाद में कि वो आखिर किस देश की आज़ादी के लिए लड़ाई कर रहे थे। इसे जस्टिफाई कैसे किया जाए? कांग्रेस ने एट्थ ऑफ मार्च 1947 को किस हक से औपचारिक रूप से ये कह दिया कि पंजाब को सांप्रदायिक आधार पर अलग कर दिया जाए? दामोदर सावरकर ने 1924 को 11 ईयर की सजा काटकर जब वो बाहर आए तो अपनी किताब माई ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लाइफ में अखंड भारत का जिक्र किया और यहीं से rss और bjp ने फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को इसे अखंड भारत के लिए भारत संकल्प दिवस के रूप में मनाना शुरू किया। अब तक मतलब 1947 तक भारत जो है 24 बार डिवाइड हुआ है। इसमें पूरे 2500 वर्ष खत्म हो गए। अठारह सौ सत्तावन से 1947 तक सिर्फ ब्रिटिशर्स ने ही भारत को 7 टाइम डिवाइड किया है। अठारह सौ सत्तावन तक भारत का टोटल एरिया 83 लाख स्क्वायर किलोमीटर था, जो अब 33 लाख स्क्वायर किलोमीटर तक रह गया है। ब्रिटिशर्स ने सिर्फ भारत में India Pakistan का ही डिवाइडेशन नहीं किया, बल्कि 1834 में रूस और ब्रिटेन ने मिलकर Afghanistan को भारत से अलग करने की प्रोसेस शुरू की और फाइनली गंडामक ट्रीटी के द्वारा 26 मई अठारह सौ नवासी को पठान बफर स्टेट बना दिया गया। Afghanistan बफर स्टेट तो बना और India से 1919 में अलग भी हुआ, पर न ब्रिटेन और न ही रशिया को इससे कोई खास फायदा हुआ, बल्कि Afghanistan में कल्चरल डैमेज जरूर हुआ। इस डिवाइडेशन के बाद 1904 में नंबर आया Nepal का। 46 मिडल हिमालयन रीजन्स को संगठित करके पृथ्वी नारायण शाह ने Nepal को फॉर्म किया, लेकिन इंडियन नेशनल फ्रीडम मूवमेंट में Nepal ब्रिटिशर्स को खतरा लगता रहा और बिहार के सुगौली में पृथ्वी नारायण शाह के साथ एक ट्रीटी करके Nepal को फाइनली भारत से अलग कर दिया गया। बर्मा को भारत से 1937 में अलग करके एक अलग कंट्री की पहचान दे दी गई। Bhutan, श्रीलंका 1971 में Bangladesh, Tibet, ऐसे करके भारत से अलग करके हमेशा का मसला चलते रहे वाला मामला इसको बना दिया गया। खैर, क्या पूरा अखंड भारत का सपना पूरा हो सकता है? तो जवाब होगा लॉजिकली नहीं। लेकिन एक बात जो नेशनलिस्ट मानते रहे हैं वो ये है कि जब 1905 में बंगाल विभाजन हुआ और 1911 में वापस वो अनडिवाइडेड हो सकता है। 2000 ईयर पहले इजराइल नष्ट होकर वापस 1948 में इंडिपेंडेंट कंट्री बन सकता है। 1945 में डिवाइड हुआ जर्मनी बर्लिन की दीवार गिराकर 1989 में अखंड हो सकता है। वियतनाम वापस एक बार एक हो सकता है। सोवियत संघ में शामिल 15 देश स्वतंत्र हो सकते हैं, तो अखंड भारत का सपना भी पूरा हो सकता है। लेकिन नहीं के पीछे का लॉजिक ये है कि भारत की नीति विस्तारवादी नहीं है। साथ ही भारत पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अलावा कभी जानबूझकर किसी भी कंट्री को इन्वेड नहीं करेगा, क्योंकि ये भारत की पॉलिसी ही नहीं है। अखंड भारत का सपना सिर्फ तब तक अधूरा है जब तक अखंड भारत से टूटे हुए देश ये रियलाइज़ करें कि अगर वो फिर से भारत जैसे कमाल के देश का पार्ट थे और बने और वापस इसका हिस्सा बनने से उनका ग्लोबल रिस्पेक्ट ही हाई नहीं होगा, बल्कि मिलकर वो पूरे वर्ल्ड में एक कमाल की डेवलप्ड इकोनॉमी और एक यूनाइटेड कल्चरल स्टेट जिसमें दुनिया की सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है वो बन सकते हैं। जनरल के एम करियप्पा हो, महर्षि अरविंद हो, सब ये मानते रहे हैं कि भारत फिर से एक होगा। फेमस राइटर वॉन वॉलवॉनवर्ग ने भी कहा है कि India Pakistan का बंटवारा इतना इलॉजिकल है कि ये बहुत लंबा चल ही नहीं सकता। अखंड भारत का मतलब किसी भी कंट्री की लाइन ऑफ कंट्रोल को एक करना नहीं है, बल्कि जब वहाँ रहने वाले लोग ये सोचेंगे कि हमारे एंसेस्टर एक हैं, हम एक हैं और एक साथ हम आगे बढ़ेंगे, तो ये इमेजिनरी बॉर्डर भी हट जाएंगे। अभी तक ये चैलेंजिंग है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी के शब्दों में ये दर्द झलकता रहा है, क्योंकि अखंड भारत का सपना ता उम्र मन में वो पाले रहे, बल्कि उन्होंने ये सपना भारत को देखते रहने और सच साबित करने का संकल्प भी दिया। अटल जी की कविता का एक हिस्सा ये बताता है कि अखंड भारत खुद भारत के लोग क्यों चाहें। अटल जी कहते हैं, कैसे उल्लास मनाऊं मैं, थोड़े दिन की मजबूरी है, दिन दूर नहीं खंडित भारत को पुनः अखंड बनाएंगे, गिलगित से गारो पर्वत तक आज़ादी पर्व मनाएंगे, उस स्वर्ण दिवस के लिए आज से कमर कसें बलिदान करें, जो पाया उसमें खोना जाए, जो खोया उसका ध्यान करें। अब जो अखंड भारत है उसमें उतना विशाल सपना तो नहीं है। 1909 तक भारत का जो मैप था वो ज़रूर है। आप क्या सोचते हैं अखंड भारत के बारे में? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताएं, और कैसी लगी हमारी ये स्टोरी इससे जुड़े कमेंट में भी अपनी राय रखें। साथ ही आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। फिर मिलेंगे, शुक्रिया।